narendra modi.
नो, Modi क्यों सर?
है?
Modi क्यों?
हम पूरी दुनिया में हमारे देश की पहचान बनाई है। जब मनमोहन सिंह को पाकिस्तानी लोग देहाती औरत कहते थे, आज Modi जी को बाप कहते हैं गर्व से पाकिस्तानी।
पाकिस्तानी।
हाँ, इसलिए हम Modi को चाहते हैं।
सर, Congress की सरकार है राजस्थान में और राहुल गांधी ये कहते हैं कि Modi जी कुछ नहीं कर रहे हैं, डर रहे हैं चाइना से भी।
आज Congress कुछ नहीं कर रही, सिर्फ बेवकूफ़ बना रही है। राहुल गांधी ने चुनाव हुए पिछली बार कहा था दस दिन में किसानों का कर्जा माफ कर देंगे, एक रुपये तक अभी तक नहीं किया, पाँच साल होने वाले हैं। सब बेवकूफ़ बना रहे हैं, कुछ नहीं काम कर रहे हैं Modi.
सर, लगातार अब खबरें, अब जब मैंने कुछ लोगों से बात की उन्होंने कहा कि राजस्थान में अशोक गहलोत का जो पाला है वो ज़्यादा भारी है, वो बड़े काम कर रहे हैं वेलफेयर में।
गहलोत की सीट अट्ठारह आएंगी पूरे राजस्थान में Congress की, बाकी BJP, BJP.
बाकी BJP. सर, पर विपक्ष जो है वो 2024 के लिए भी तैयारी कर रहा है, कह रहा है कि अगर सारा विपक्ष एक साथ आता है तो Modi जी 100 सीटें नहीं लाएंगे।
पच्चीस की पच्चीस BJP की आएंगी राजस्थान में, तो बाकी का लोकसभा चुनाव में भी पच्चीस की पच्चीस BJP की आएंगे, पच्चीस के पच्चीस।
लोकसभा के चुनाव के सर 25 की 25। और Modi जी को क्यों पसंद करते हैं?
हैं? Modi जी दुनिया के वर्ल्ड लीडर नंबर एक लीडर हैं। दुनिया पसंद करती है, हम ही नहीं दुनिया पसंद कर रही है Modi जी को।
राहुल गांधी तो कह रहे हैं कोई काम नहीं कर रहे। राहुल गांधी कह रहे कोई काम नहीं कर रहे Modi जी।
नहीं नहीं, राहुल गांधी क्या है, पप्पू
अभी उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा भी की, राजस्थान भी गए थे।
नहीं, सब सब बेवकूफ बना, क्या, क्या जोड़ा है भारत को, क्या जोड़ा है भारत यात्रा में बताओ? आपको कुछ लगता है भारत, भारत या यात्रा में कुछ जोड़ा है? सब बेवकूफ़ बनाने के लिए हैं, कहीं भी घूमे।
कह रहे बस अडानी अंबानी के लिए काम करते हैं Modi जी।
नहीं नहीं, देश के लिए काम करते हैं, प्रत्येक, प्रत्येक व्यक्ति के लिए, प्रत्येक व्यक्ति के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका। ये राजस्थान से थे, उन्होंने कहा है कि Modi जी जो हैं वो प्रधानमंत्री बनने चाहिए।
बस।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। और दिल्ली सर जो है वो दिल्ली से हैं। कहाँ से हैं आप लोग? अच्छा, राजस्थान से हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम प्रकाश चौधरी है।
प्रकाश जी, बताइए क्या माहौल है अब राजस्थान में?
राजस्थान में बहुत अच्छा माहौल है।
अच्छा, ये बताइए अब विधानसभा के चुनाव आने वाले हैं, क्या लग रहा है इस बार?
हाँ, विधानसभा के चुनाव में देखो कि अब की बार BJP आएगी, भारतीय जनता पार्टी।
और प्रधानमंत्री कौन बनना चाहिए?
हाँ, प्रधानमंत्री narendra modi बनना चाहिए।
क्यों बनने चाहिए Modi?
narendra modi है जो एक युवाओं के लिए अच्छी सोच रखते हैं और देश के जो भी देखा जाए तो आज तक प्रधानमंत्री में सबसे टॉपर यही है।
राजस्थान में Congress की सरकार है, राहुल गांधी कहते हैं Modi जी तुम जैसे युवाओं के लिए काम नहीं कर रहे, अडानी अंबानी के लिए कर रहे हैं।
नहीं, बिल्कुल राजस्थान में Congress की सरकार है तो राहुल गांधी को मैं ये बोलना चाहता हूँ कि राजस्थान के जो भी भर्तियाँ हो रही है युवाओं की, जो भी किसी भी भर्ती हो रही है उनका पेपर देख लीजिए, हर बार बार आ रहा है। जो भी स्टूडेंट है, जो भी पढ़ रहा है वो पीछे रहता है, जो जिसके पास पैसे है वो नौकरी ले रहा है आज। हाँ,
तो क्या कहेंगे, क्यों चाहते हैं Modi जी? क्योंकि राहुल गांधी तो बार बार पे कह रहे हैं कि आप जैसे युवा परेशान है Modi जी से।
नहीं, राजस्थान से हूँ मैं तो इसलिए बोल रहा हूँ, अशोक गहलोत है राजस्थान के मुख्यमंत्री, उनको मैं यही कहता हूँ कि जो भी भर्ती प्रक्रिया हो किसी भी प्रकार की तो वो पारदर्शी तरीके से होनी चाहिए बिल्कुल। हाँ, चीज़ों में सुधार आना चाहिए और जो भी पेपर लीक हो रहे हैं उनको जल्द से जल्द पकड़ना चाहिए।
चीज़ों में सुधार आना। क्या कहेंगे राहुल गांधी के लिए?
राहुल गांधी के लिए क्या?
राहुल गांधी के लिए क्या कहेंगे वो, क्योंकि तैयारी कर रहे हैं चौबीस,
राहुल गांधी भले ही तैयारी कर रहे हैं तो न-, प्रधानमंत्री narendra modi बनने चाहिए, क्योंकि वो युवाओं के लिए अच्छी सोच रखते हैं और देश को देखिए आप किस प्रगति पे है देश आज।
क्यों बनना चाहिए Modi?
हाँ, यही है।
कह रहे हैं गुंडों की पार्टी चलाते हैं Modi Yogi जी।
नहीं, कोई गुंडों की पार्टी नहीं, Yogi और Modi की बात की जाए उनके लिए कोई शब्द नहीं कि उनकी तारीफ कर सके अपन।
नहीं है। क्या नाम है आपका?
गणपत बिश्नोई।
आप भी राजस्थान से हैं, क्या लग रहा है कौन बनना चाहिए चौबीस में प्रधानमंत्री?
मैं भी narendra modi.
क्यों बनने चाहिए?
क्योंकि Congress सरकार में देखो अभी अ, हर एग्ज़ाम में पेपर लीक हो रहे हैं और BJP में अगर आएंगे तो अच्छा लग, अच्छा रहेगा मेरे हिसाब से।
राहुल गांधी बार बार पे कहते हैं कोई काम नहीं कर रहे Modi जी।
Modi जी काम देखो अभी सब जनता को मालूम है, सब दुनिया को मालूम है कौन काम कर रहा है, कौन कौन नहीं कर रहा है। मेरे हिसाब से तो narendra modi अच्छे हैं।
narendra modi अच्छे। चलिए कुछ और लोगों से बात करते हैं, अलग अलग जगह से जो है वो लोग आए हैं, इनसे बात करते हैं। सर क्या नाम है सर आपका?
मेरा आनंद नाम है, नेपाल से।
कहाँ से आए हैं आप? नेपाल से आए। कैसा लग रहा है भारत घूमने में आपको?
बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है।
बहुत अच्छा लग रहा है। किस तरीके से चीज़ें, आप पहली बार आए हैं अपने भारत या आप पहले भी आ चुके हैं?
नहीं, आ, पहले भी आ चुका हूँ मैं।
कितना बदलाव है पहले से?
बहुत चेंज है, बहुत चेंज है।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। देखिए ये बाहर से टूरिस्ट हैं और नेपाल से इंडिया घूमने आए हैं, भारत घूमने आए हैं। सर, चौबीस में कौन प्रधानमंत्री बनना चाहिए?
चौबीस में प्रधानमंत्री कौन बनना चाहिए, इसका सीधा मतलब है कि अभी BJP पार्टी के पास Modi जी के अलावा कोई विकल्प ही नहीं है। नितिन गडकरी ही देश के प्रधानमंत्री बनने से देश का डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा अच्छा हो सकता है, ये तय है। लेकिन उनको बनने नहीं दे रही, बनने नहीं दिया जा रहा, पार्टी खुद नहीं बनने देना चाहती। तो क्या हम ये मानते हैं अगर प्रोजेक्ट नितिन गडकरी जी को किया जाए ना तो गारंटेड हम कहेंगे कि ज़्यादा सीटें आएंगी। आज कितनी सीटें हैं अभी? तीस चार सौ की सीटें अगर लेनी है BJP को तो नितिन गडकरी जी को प्रधानमंत्री बनाएं, अन्यथा भाई ये तो पता नहीं है अभी क्या होगा, लेकिन कोई तीन सौ से ऊपर पार नहीं होगी इस बार, नहीं होगी।
तीन सौ से पार नहीं होगी। सर क्यों लग रहा है आपको कि नितिन गडकरी से ज्यादा फायदा होगा?
गडकरी से यूँ फायदा लग रहा है कि विजनरी पर्सन है वो, पूरे देश के लिए उसने आज रोड नेटवर्क पर इतना काम किया है और उसने कभी भी नेगेटिविटी नहीं रखी दिमाग में। हम तो पर्सनली उनको बहुत अच्छी तरह से फॉलो करते हैं, कभी भी नेगेटिविटी नहीं है।
कहाँ से हैं सर आप?
हम राजस्थान से, मनोज दीक्षित, भरतपुर जिले के बॉर्न प्लेस है हमारा, और जयपुर रहते हैं।
अच्छा ये बताइए सर, आप राजस्थान से हैं, आपने सरकार को लेकर तो बात कर दी कि कौन बनना चाहिए प्रधानमंत्री। अभी राजस्थान में विधानसभा के चुनाव भी आने वाले हैं, क्या माहौल?
बिल्कुल आने वाले हैं चुनाव। Congress और BJP दोनों ही पार्टी अपने लेवल से तैयारी मजबूती के साथ कर रहे हैं। और ये भी बात तय है कि गहलोत एक ऐसा धुरंधर व्यक्ति Congress के अंदर है, ये बात मान लीजिए कि डेमोक्रेसी इंटरनल अगर आई है तो राजस्थान के अंदर गहलोत जी की वजह से आई थी। कोई पार्टी अलागमान कल्चर का ख़त्म कर दिया एकदम से, आप ये समझ लीजिए।
सर, पर वहां पे अभी दो गुटों को लेकर भी लगातार चर्चा, एक तरफ सचिन पायलट हैं, दूसरी तरफ गहलोत जी।
दूसरा गुट का जो संख्या बल है ना, वो गहलोत जी का मुकाबला इसलिए नहीं कर रहा कि एक पर्टिकुलर कास्ट के लिए काम करता है वो, वो सब पायलट गुट। अब आप देखिए, गहलोत जी को कोई कास्ट से रिलेटेड Politics नहीं है उनकी।
क्या लग रहा है फिर कौन आना चाहिए, क्या माहौल?
क्लियर कट है, अगर Congress आलाकमान, अगर Congress के सचिन पायलट गुट को भी ज़्यादा सीटें अलॉट कर देता है पार्टी चुनाव में, तो उन पार्टी के नेताओं को पार्टी congress party के को ही गहलोत जी हरवा देंगे। क्यों हरवा देंगे? कि उसका वजूद ना बन पाएगा, तो इसलिए वो अपने ऐसे कैंडिडेट खड़ा कर देंगे।
सर एक तरफ Congress के सामने आपसी लड़ाई है, दूसरी तरफ BJP की तरफ से दावे,
पर BJP में ज़्यादा है आपसी लड़ाई, आप ये समझ लीजिए। BJP में इतनी आपसी ज़्यादा लड़ाई हो गई है। अब वसुंधरा जी कह रही हैं हम बना, हमें बनाइए, प्रोजेक्ट करिए सीएम के लिए, और वो आलाकमान कह रहा है ना ना आपको बहुत कर लिया आपने, अब सीएम से आप छोड़ दीजिए, अब लड़ाई इस बात की है, तो बोला हम ना छोड़ पाएंगे।
जनता क्या सोच रही है सर?
जनता तो ये सोच रही है अगर वसुंधरा को प्रोजेक्ट करेंगे तो थोड़ा वोटिंग ज़्यादा बढ़ेगा।
चलिए वसुंधरा राजे को बनना चाहिए।
बिल्कुल वसुंधरा राजे के अलावा BJP में कोई भी सक्षम, वो आउट कर दिए ना, वो अभी राज्यपाल बना के उनको दूर कर दिया गुलाब चंद कटारिया जी को। कौन बचा है? तीन चार नेता हैं, जाटों के वोट खराब करेंगे, आप ये मान लीजिए। हनुमान बेनीवाल वोट खराब करेंगे थोड़ा बहुत, पर बहुत ज़्यादा मेजर फैक्टर नहीं है। आप ये निश्चित है कि गहलोत जी जब टिकट बंटवारा होगा, आलाकमान अपनी
सर जनता की क्या राय है, जनता क्या चाहती है?
जनता की राय तो देखिए, गहलोत के मुकाबले भी भी किसी ने काम नहीं किया है। देखिए आज गवर्नमेंट के वेलफेयर नहीं, नहीं जो पब्लिक वेलफेयर की स्कीम्स हैं ना, उनमें गहलोत जी ने इतना एकदम से छूट दे दी है, उस छूट के आधार पर तो ये तय है कि जनता को गहलोत ही लोकप्रिय है।
गहलोत रिपीट कर रहे हैं इस बार। चलिए सर ने कहा है कि गहलोत जो है वो रिपीट करेंगे राजस्थान में। सर क्या नाम है आपका, कहाँ से आए हैं आप?
अमोद। पुणे से।
पुणे से आए। सर क्या लग रहा है 2024 में कौन प्रधानमंत्री बनना चाहिए?
कौन बनना चाहिए?
हाँ 24 में।
Modi.
सर Modi जी क्यों?
और कोई है नहीं उसके अलावा।
सर आज महाराष्ट्र में भी सत्ता परिवर्तन हो चुका है, एकनाथ शिंदे के पास अब सरकार आ चुकी है और पार्टी चिन्ह भी आ चुका है। अब उद्धव ठाकरे और संजय राउत ये कह रहे हैं हत्या की जा रही है लोकतंत्र की, तो महाराष्ट्र की जनता कैसे देख रही है इस फैसले को?
उनके पास जब था मेजोरिटी तो उन्होंने कर, जो काम करना चाहिए था उन्होंने किया नहीं है। So now they have to regret. तो क्या वो बोलते रहेंगे, नेक्स्ट टाइम फिर से इलेक्शन होगा। अभी इलेक्शन में तो एक एक साल ही बाकी है, तो लोग चुन के देंगे जो, जो उनको जो सही लगता है। तो अगर उद्धव ठाकरे का पॉइंट सही है, संजय राउत सही है, तो लोग उनको देंगे mandate. It's very simple.
As an Maharashtrian आप क्या सोचते हो कि अभी एकनाथ शिंदे के हाथ में सत्ता पावर है तो कैसा फील?
हाँ ठीक है, काम तो ठीक ही कर रहा है।
सर आप बताइए, अभी महाराष्ट्र
Yes, we are together.
Sir तो आप क्या कहेंगे जिस तरीके से सत्ता परिवर्तन महाराष्ट्र में हुआ है?
Yeah, it's a good change. अच्छा परिवर्तन है ये।
अच्छा परिवर्तन संजय राउत से लेकर उद्धव ठाकरे लगातार ये कह रहे हैं लोकतंत्र की हत्या की जा रही है,
नो नो, उनका नजरिया है वो।
जनता खुश है sir?
Yeah, we are happy. Yeah.
Thank you so much sir.